ये सब्ज़ी देखने में जितना शानदार है, खाने में उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट है। और इसे बनाया है मैंने सिर्फ दो कच्चे आलू और दो चम्मच बेसन से। हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है मेरे kitchen में। तो अगर आपको भी कुछ समझ में ना आए या फिर कम मेहनत में कुछ स्वादिष्ट और शानदार बनाना चाहते हैं तो आज की इस सब्ज़ी की रेसिपी को ट्राई ज़रूर करिएगा। तो इसे बनाने के लिए हमें चाहिए होगा दो मीडियम साइज़ के कच्चे आलू। आलू को सबसे पहले हमें छील लेना है और छीलने के बाद जो ग्रेटर में मोटा वाला छेद होता है उसकी मदद से इसे हमें घिस लेना है। तो इस आलू के हमें मोटे-मोटे लच्छे रेडी कर लेना है। घिसने के बाद इसे हमें ऐसे नहीं छोड़ना है, नहीं तो ये आलू बहुत जल्दी काले पड़ जाते हैं। तो मैंने पास में ही पानी रखा था, पानी के अंदर इसे हमें डाल देना है और इसके बाद हम इसे एक दो पानी धो भी लेंगे ताकि ये अच्छे से साफ़ हो जाए। धोने के बाद इसका पानी निचोड़ते हुए हमें एक मिक्सिंग बाउल में निकाल लेना है। इसमें बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए, इसलिए अच्छे से इसे दबा के इसमें जो भी पानी है उसे अलग कर लीजिएगा। और अब हम इसमें मिलाएंगे बेसन। तो बेसन हम इसमें ज़्यादा नहीं मिलाएंगे, मैंने सिर्फ दो बड़े चम्मच इसमें बेसन मिलाया है। और लास्ट में एक बार अगर हमें कम लगेगा तो थोड़ा सा बेसन और ऐड कर लेंगे। बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे और आधा छोटी चम्मच मैंने इसमें नमक और आधी छोटा चम्मच मैंने इसमें जीरा डाला है। जीरा को हाथों से थोड़ा सा क्रश कर लेंगे ताकि इसमें अच्छा फ्लेवर आए। अच्छे से सारे चीज़ों को हम मिला लेंगे। मैंने इसमें हल्दी या फिर कोई और मसाला नहीं डाला है। जो ग्रेवी बनाएंगे उसी से इस सब्जी में बहुत ही अच्छा फ्लेवर आ जाता है। तो यहाँ अच्छे से मिला लेंगे। मुझे थोड़ी सी बाइंडिंग कम लग रही थी तो मैंने आधा छोटी चम्मच इसमें बेसन और मिलाया है। अच्छे से मिला लेंगे और मिलाने के बाद इसकी हमें टिक्कियाँ रेडी करना है या फिर आप जैसा चाहें वैसा इसका साइज़ रख सकते हैं। हमने इसमें नमक डाला है तो तुरंत ही हमें इस सब्जी को बनाना है। आप जब भी इस सब्जी को बनाएं तो ध्यान दें कि नमक उसी समय डालें जब आपको सब्जी बनाना हो। तो मैंने इसे इस तरीके से हथेली के बीच में रख के रोल कर लिया है और इसे हमें स्टीम में पकाना है। तो इसके लिए मैंने गैस पे कढ़ाई में एक गिलास पानी को पहले से ही गर्म होने के लिए रख दिया था। इस पे एक कोई भी छन्नी या फिर कोई इस तरीके की जाली हो तो उसको हम रख देंगे और इसके ऊपर जो हमने बेसन का और आलू का रोल बना के तैयार किया था, थोड़े-थोड़े दूरी पे इसको हम रखते जाएंगे और इसे हमें पाँच मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम में स्टीम में पका लेना है। तो मैंने कढ़ाई का ढक्कन लगा दिया है और इसे ढक के छोड़ दिया है पाँच मिनट के लिए। तब तक हम बाकी तैयारी कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे एक मीडियम साइज़ का प्याज, एक मीडियम साइज़ का टमाटर, एक इंच अदरक का टुकड़ा, आठ से दस लहसुन और दो हरी मिर्च लिया है। इन सारे चीज़ों को हमें मिक्सी के जार में ट्रांसफ़र कर देना है। एक छोटा चम्मच इसमें हम जीरा डालेंगे और इसको एकदम बारीक पीस के हमें इसका पेस्ट रेडी कर लेना है। तो इसको हम एक तरफ रख देते हैं। पाँच मिनट हो गया है। कढ़ाई का ढक्कन हटाएंगे और गैस को मैंने अब बंद कर दिया है। और ये हमने जो आलू बेसन की मुठिया बना के रेडी की थी ये अब अच्छे से स्टीम हो गया है, अच्छे से कुक हो गया है। तो इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे।
बहुत ही आसानी से ये निकल जाता है। अब आप चाहें तो इसे थोड़े से तेल के अंदर तवे पे या फिर पैन में इसको फ्राई कर सकते हैं, पर मैंने इसे ऐसे ही बनाया है। इस तरीके से भी सब्जी बहुत ही शानदार बनता है। तो ग्रेवी बनाने के लिए गैस पे वापस से मैंने कढ़ाई रखा है। इसमें हमने डाला है सरसों का तेल। दो बड़े चम्मच मैंने सरसों का तेल डाला है। तेल जब अच्छे से गर्म हो जाए हो जाए तो इसमें आधा चम्मच राई और आधा छोटी चम्मच हम इसमें जीरा डालेंगे और एक चम्मच धनिया के बीज और कसूरी मेथी को मैंने इसमें दरदरा कूट के डाला है। ये सब्जी में बहुत ही फ्लेवर लाता है। तो इस सब मसालों को हमें चलाते हुए थोड़ा सा भून लेना है। अब हम इसमें डालेंगे जो हमने टमाटर और प्याज का पेस्ट बना के रेडी किया था उसे। इसको डालने के बाद अच्छे से हमें इसे चला लेना है और इसी के साथ हम इसमें बाकी के मसाले भी ऐड कर देंगे ताकि टमाटर के साथ साथ वो भी अच्छे से भून जाए। तो आधा छोटी चम्मच मैंने इसमें हल्दी और एक चम्मच मैंने कम तीखी वाली लाल मिर्च डाला है और एक छोटा चम्मच या फिर स्वाद के हिसाब से आप इसमें नमक डालिएगा। एक से डेढ़ चम्मच हम इसमें धनिया के, धनिया पाउडर डालेंगे। धनिया का बहुत ही अच्छा इसमें फ्लेवर आता है और आधा चम्मच मैंने इसमें अमचूर डाला है। ये बहुत ही ज़रूरी है, इससे सब्जी में बहुत ही अच्छा स्वाद और हल्का सा खट्टापन आता है। और इन मसालों को हमें तब तक भूनना है जब तक इन मसालों से तेल ना अलग होने लगे। तो यहाँ मैंने मसालों को तीन चार मिनट तक अच्छे से चलाते हुए भून लिया है। अब हम इसमें पानी डालेंगे। तो इस सब्जी में हमें बहुत ज़्यादा ग्रेवी के लिए पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। एक से डेढ़ कप मैंने इसमें पानी डाला है। मसालों के साथ अच्छे से इसे मिला लेंगे और इसे हमें ढक के दो से तीन मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम में पका लेना है। तो दो मिनट तक मैंने इसे अच्छे से पका लिया है। अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। तो आधा छोटी चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला डाला है। बहुत ही सिंपल मसाले इसमें पड़ते हैं जो हम रोज़ की सब्ज़ी में इस्तेमाल करते हैं। और इसके बाद मैंने जो आलू बेसन के kofte बना के रेडी किए थे वो इसके अंदर डाल दिया है। गैस का फ्लेम लो कर देंगे और पाँच मिनट तक लो फ्लेम में मैंने इसे पका लिया है ताकि ये जो kofte हैं अच्छे से सॉफ्ट हो जाएं और इसमें अंदर तक ग्रेवी का फ्लेवर आ जाए। तो पाँच मिनट में देखिए ये सब्ज़ी बन के रेडी हो गया है। इस सब्ज़ी को बनाने में बस पाँच से दस मिनट लगता है। आलू की सब्ज़ी तो आपने हज़ारों बार बनाई होगी, पर एक बार इसे ट्राई करके देखिएगा, ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं। इसे आप रोटी के साथ, पराठे के साथ या चावल के साथ परोस सकते हैं। एक बार इस रेसिपी को ट्राई करिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, फैमिली फ्रेंड के साथ इसे शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।